पंजाब के अस्सी हजार पुलिस, हरियाणा पुलिस, दिल्ली, उत्तराखंड, तमाम राज्यों की पुलिस और सरकार को चकमा दे देश का दुश्मन अमृतपाल अब नेपाल भाग गया है। अब आशंका जताई जा रही है कि खालिस्तान समर्थक और वारिस पंजाब दे के प्रमुख Amritpal Singh के नेपाल में छिपे होने की आशंका है। इस आशंका के बीच भारत सरकार ने पड़ोसी मुल्क नेपाल को चिट्ठी लिखी। चिट्ठी लिखकर भारत सरकार ने कहा है कि वह अमृतपाल को किसी भी कीमत पर किसी अन्य देश में न भागने दे। अगर वह भारतीय पासपोर्ट का इस्तेमाल कर भागने की कोशिश करे तो उसको गिरफ्तार कर लिया जाए। यानी अब भारत सरकार जब भारत में नहीं पकड़ पाई तो नेपाल सरकार से अब गुजारिश कर रही है। अमृतपाल अब नेपाल से किसी तीसरे देश में भागने की फिराक में है, लेकिन पंजाब पुलिस समेत पांच राज्यों की पुलिस नाकाम रही उसे पकड़ने में। उसे पकड़ने की फिराक में पांच राज्यों की पुलिस रही, देश में पकड़ नहीं पाई तो अब नेपाल से उम्मीद लगा बैठी है। आपको बता दें कि अमृतपाल पंजाब, हरियाणा के कई जगहों पर अलग अलग रूप में वेश बदलकर रूप बदलकर भागता रहा। अब सत्ताईस मार्च को नेपाल के न्यूज़पेपर काठमांडू पोस्ट की एक रिपोर्ट में यह जानकारी सामने आई है। एक दिन पहले ही Amritpal Singh और उसके सहयोगी पापलप्रीत की एक नई फोटो सोशल मीडिया पर वायरल हुई थी। उसके एक और सहयोगी भी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट के तहत हिरासत में लिया गया। भारत सरकार के कहने पर सीमा पर चौकसी बढ़ा दी गई है और अमृतपाल से जुड़ी जानकारियां भी एजेंसियों को भेजी जा रही है ताकि और भी वो बाहर न जा सके। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय उच्चायोग ने पच्चीस मार्च को वाणिज्य दूतावास सेवा विभाग को पत्र लिखकर सरकारी एजेंसियों को भगौड़े Amritpal Singh को गिरफ्तार करने का अनुरोध किया। काठमांडू पोस्ट ने इंडियन एम्बेसी के लेटर की एक कॉपी को का हवाला दिया और उसमें कहा गया कि Amritpal Singh इस समय नेपाल में छिपा हुआ है। सम्मानित मंत्रालय से अनुरोध है कि वह अप्रवासन विभाग को सूचित करे कि Amritpal Singh को नेपाल के रास्ते किसी तीसरे देश की यात्रा करने की अनुमति नहीं दी जाए। अगर वह इस मिशन के सूचना के तहत भारतीय पासपोर्ट या किसी अन्य फर्जी पासपोर्ट का उपयोग करके नेपाल से भागने का प्रयास करता है तो उसे गिरफ्तार कर लिया जाए। अखबार ने कई स्रोतों का हवाला देते हुए कहा है कि भारत उच्चायोग का लेटर और Amritpal Singh से जुड़ी जानकारियां होटल से लेकर सभी एयरलाइंस पर सभी को उससे संबंधित एजेंसियों को भेज दिया गया है। अमृतपाल के पास अलग अलग पहचान वाली कई पासपोर्ट हैं। एक अन्य अखबार ने कहा है कि नेपाल के गृह मंत्रालय ने सभी सुरक्षा एजेंसियों को भारत की सीमा से लगे इलाके में हाई अलर्ट करने का निर्देश दिया है। मंत्रालय के सूत्रों के हवाले से माई रिपब्लिका अखबार ने कहा है कि यह निर्देश भारतीय सुरक्षा अधिकारियों के अनुरोध पर दिया गया है और नेपाल भारत सीमा क्षेत्र को दो दिनों के लिए हाई अलर्ट पर रखा गया है। ऐसे में सीमावर्ती इलाके में पुलिस ने चौकसी बढ़ा दी है। इन इलाकों में पुलिस सादे कपड़ों में घूम रही है, यानी सिंपल ड्रेस में।
भारतीय दूतावास ने नेपाल के सुरक्षा कर्मियों को अमृतपाल की अलग अलग तस्वीरें भी साझा की है। दूतावास के पत्र में लिखा गया है कि वह या तो अपनी पासपोर्ट या किसी फर्जी पासपोर्ट से कर सकता है सफर। अमृतपाल ने Nepal, Dubai, Qatar, Singapore, Bangkok भागने की योजना की जानकारी दी है। साथ ही इन सभी देशों के लिए भरी जाने वाले उड़ानों के विमान यात्रियों की जांच सख्ती से बढ़ा दी गई है। तेईस फरवरी को अमृतपाल चर्चा में आया था। अमृतपाल तब चर्चा में आया जब गुरु ग्रंथ साहिब जी के पावन स्वरूप के साथ अपने समर्थकों सहित थाने पर पहुंच गया। पुलिस ने उसे रोकने की कोशिश की तो उग्र भीड़ ने बैरिकेड्स तोड़ डाले और तलवारों बंदूकों के साथ थाने पर हमला कर दिया। इसमें एस पी समेत छह पुलिसकर्मी जख्मी हो गए। अजनाला थाने पर हमले के दौरान ही अमृतपाल ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह को धमकी दी। अमृतपाल ने कहा था कि शाह का हाल भी पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी जैसा ही होगा। उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी के उनके अंगरक्षकों बॉडीगार्ड ने गोली मारकर हत्या कर दी थी। आपको बता दें कि शाह ने कुछ दिन पहले ही कहा था कि पंजाब में खालिस्तान समर्थकों पर हमारी कड़ी नजर है। अमृतपाल को दूसरा जनरल सिंह भिंडरावाला भी कहा जा रहा है। भिंडरावाला ने उन्नीस सौ अस्सी के दशक में सिखों के लिए अलग देश खालिस्तान की मांग उठाई थी और पूरे पंजाब में कोहराम मचा दिया था। ठीक उसी तरह Amritpal Singh भी धर्म की बात करता है और अलग अलग मुल्क की मांग करता है। लोगों को उकसाने और भाषण देने का भी काम अमृतपाल पर करता आ रहा है। आपको बता दें कि अमृतपाल के खिलाफ तीन केस हैं। इसमें से दो मामले अमृतपाल के अजनाला थाने में है। अब अमृतपाल को लेकर दावा किया जा रहा है कि वह भारत छोड़कर नेपाल भाग गया। आप देखते रहिए News Tak.